Hello and very good morning everyone and once again welcome to Unacademy BPSC daily current affairs updates के अपने सीरीज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगले कुछ ही मिनटों में हम लोग देखने वाले हैं नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स और बिहार के उन तमाम महत्वपूर्ण खबरों पर आधारित प्रश्नों को जो अपकमिंग एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। तो इससे पहले मैं session की शुरुआत करूं, आप में से जितने भी बच्चे session को ज्वाइन कर पाए हैं एक बार फटाफट से आप लोग session को शेयर कर देना अपने सभी साथियों के साथ और जल्दी से session की हम लोग शुरुआत करेंगे। चलिए, very very good morning to all of you. 55 बच्चे मुझे लाइव दिख रहे हैं और बाकी लोग भी जल्दी से जुड़ो। बहुत बहुत स्वागत है। Am I clearly audible? चलिए, कल का session नहीं हो पाया था और आज वापस से हम सब जुड़ रहे हैं ना। चलिए, तो स्वागत है सभी का। Good morning, good morning to all of you. साथियों, session की शुरुआत करेंगे हम लोग जल्दी से और हर दिन की तरह session की शुरुआत होगी थॉट ऑफ the day के साथ, शुभ विचारों के साथ। वक्त ने छीना है तो वक्त देगा भी, बस खुद को हालातों से हारने मत देना। जी हाँ साथियों, वक्त ने छीना है तो वक्त लौटा कर देगा भी, बस खुद को हालातों से कभी हारने मत देना। साथियों, ये वक्त वक्त की बात है। जीवन में कभी खुशी तो कभी गम है, कभी सफलता तो कभी असफलता है, कभी उतार तो कभी चढ़ाव है। यानी कि पार्ट ऑफ लाइफ है, जीवन का अलग अलग स्तर है और ये हर व्यक्ति को अपने जीवन में इन चीजों का सामना करना पड़ता है। इसमें विजयी वही है, जीतता वही है जो इन विपरीत परिस्थितियों में भी घबराएगा नहीं और पेशेंस रखेगा, वक्त पे भरोसा रखेगा कि आज बुरे दिन है तो कल अच्छे दिन आएंगे, और उस अच्छे दिन के लाने के लिए आप जो निरंतर संघर्ष करेगा वो निश्चित रूप से सफल होगा। तो साथियों, इसी थॉट के साथ session की शुरुआत करेंगे और आज के इस क्लास में एक सबसे जरूरी और एक जो सबसे खास बात है वो ये है कि आज के session में हम लोग यहाँ पे जो सवालों को देखेंगे स्टूडेंट, उसमें से मैं ये कह रहा हूं आप सबको कि देखो, कल तो session नहीं हो पाया था तो कल के तो सवाल बचे हुए हैं, उसको हम लोग आगे देख लेंगे। हाँ, और क्विक रिवीजन के साथ session की शुरुआत करेंगे क्योंकि एक आपको बैकअप चाहिए होगा। तो जो कल का क्वेश्चन था उसको मैं क्विक रिवीजन नहीं करवा रहा हूं। लास्ट सैटरडे का, सॉरी मंडे के जो क्वेश्चंस आपने किए होंगे उस मंडे वाले क्वेश्चन को करवा रहे हैं। हाँ, यानी कि 16-17 तारीख का जो session था उसके सवालों को एक बार क्विक रिवीजन करेंगे, फटाफट से देखेंगे और फिर हम लोग आज के session को आगे बढ़ाएंगे। तो जल्दी जल्दी से क्लास की शुरुआत करेंगे और देखते हैं क्विक रिवीजन में सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ अप्रैल के तमाम महत्वपूर्ण सवालों को।
चलिए, बहुत बहुत स्वागत है और जल्दी जल्दी से प्रश्नों को मेरे साथ बनाते चलना। क्या क्या क्वेश्चन है भाई, तो अच्छे से पढ़े। और ये पहला सवाल था, कल हम लोग रिवीजन कर रहे थे और इसी सवाल के रिवीजन के दौरान हमारा जो session था वो अचानक से रुक गया और फिर हम लोग उसको आगे नहीं बढ़ा पाए। ठीक है, तो जो पहला प्रश्न है आपके सामने सर, उसे आप स्क्रीन पे देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर वन, भारत द्वारा निर्मित बूजी ब्रिज का हाल ही में उद्घाटन हो गया है साथियों, ये कहां पर है? तो हमने इसे डिस्कस किया हुआ है कि मोजाम्बिक में है, जिसके बारे में आप स्क्रीन पे देख भी सकते हो। उसके बाद एक सवाल और था, इस प्रश्न को भी आप सब देखोगे, जल्दी से कमेंट करना कि कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में 57 फ्री स्टाइल श्रेणी में गोल्ड मेडल किसने अपने नाम कर लिया है? तो साथियों इसमें नाम है अमन सहरावत का, option number B is right, जिन्होंने इसमें मेडल अपने नाम कर लिया है। असम में एक ही स्थान पर किए गए सबसे बड़े बिहू नृत्य के बारे में आपको बताना है। असम में एक ही स्थान पर प्रस्तुत किए गए सबसे बड़े बिहू नृत्य में कुल कितने प्रतिभागियों ने, कुल कितने कलाकारों ने एक साथ भाग लिया था? तो इससे जुड़े हुए सवाल भी एग्जाम के अंदर पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी, तो इसे भी बनाओगे। 11,304 और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में इस नाम को दर्ज कर लिया गया है। इसे देखोगे कि वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने दुनिया के सबसे अपराधों वाले देशों की लिस्ट जारी की है, इसमें इंडिया का रैंक क्या है? तो साथियों भारत दुनिया में तमाम अपराध वाले देशों की श्रेणी में इंडिया का रैंक सेवेंटी सेवेंथ नंबर पे है। Option number B is absolutely right. हाँ, आगे बढ़ोगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा भारतीय टाइगर रिजर्व प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन की उत्कृष्ट श्रेणी में सबसे ऊपर रहा है? साथियों प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन के मामले में पेरियार टाइगर रिजर्व जो कि केरला के अंदर है वो पहले नंबर पे और the first rank on this index. Next question है, और इसके बारे में हमने टाइगर के बारे में विस्तार से आपको बताया था, पूरा लिस्ट भी आप देख सकते हो मेरे साथ इंडिया में कहां कहां पे कितने टाइगर रिजर्व है। टोटल अभी 54 हो गया है। किस शहर में देश की अपनी तरह की पहली थ्री डी मुद्रित डाकघर की स्थापना की जा रही है? तो साथियों थ्री डी मुद्रित डाकघर कहां पे बनाया जा रहा है और इसका कॉस्ट भी कम है और समय भी कम लगता है। बेंगलुरु इज राइट आंसर। अगला सवाल फिर से था। नेक्स्ट है कि किस देश के शोधकर्ताओं ने यूरेनियम की एक नई समस्थानिक यूरेनियम 241 की खोज करी है? तो साथियों वह देश और जापान है and option number B is right. अगला सवाल था, फ्रीडम हाउस इंडेक्स 2023 में दुनिया के सबसे कम आजाद देश का दर्जा किसे दिया गया है? तो साथियों दुनिया का सबसे कम आजाद देश का दर्जा दिया गया है तिब्बत को। और तिब्बत के संदर्भ में आपने जानकारी रखनी है कि चाइना का जो इस पे दबदबा है, चाइना इसको अपने नियंत्रण में रखता है। आगे सवाल होगा कि उस बैंक का नाम बताइए जो हाल ही में coffee table book the banker to every Indian launch किया गया है। The banker to every Indian, साथियों इसे लॉन्च करने का काम किया गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, एसबीआई के द्वारा।
आगे बढ़ेंगे, एडीआर रिपोर्ट के अनुसार, एडीआर रिपोर्ट के अनुसार साथियों देश के सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री कौन है? तो right answer is obviously Jagan Mohan Reddy is correct. Jagan Mohan Reddy साथियों आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, वो पहले नंबर पे है। अगला सवाल, आ, किस कंपनी ने हाल ही में मिनी रत्न वन कैटेगरी का दर्जा प्राप्त कर लिया है? तो साथियों मिनी रत्न वन कैटेगरी का दर्जा प्राप्त करने वाला जो राज्य है, सॉरी कंपनी, वो है solar energy corporation of India, is right answer. अगला सवाल था कि बताओ किस सरकार ने ए हेल्प मान्यता प्राप्त agent for health and extension of livestock production नाम से कार्यक्रम शुरू करा है? तो साथियों इसकी शुरुआत उत्तराखंड की सरकार ने किया है, पुष्कर सिंह धामी साहब ने किया है, जिसको आपने स्क्रीन पे देखा। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने 12 अप्रैल को बाजार नियामक के रूप स्थापना दिवस के अवसर पर एक नए लोगो का अनावरण किया है। सेबी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? साथियों सेबी की स्थापना उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ बिरासी नहीं, उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ है, 12 अप्रैल को, जो कि डेट के साथ यहाँ पे लिखा हुआ भी है, तो इसकी जानकारी रखोगे। एक नया लोगो भी इस बार जारी किया गया। नेक्स्ट है कि कौन सा देश ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा मलेरिया वैक्सीन को जो मंजूरी दिया गया उसको दुनिया का पहला देश जिसने तीन साल से कम उम्र के बच्चों को प्रयोग करने की घोषणा करी है। तो उसने Ghana became the first country, और ऐसा पहली बार हो रहा है कि डेवलप इकोनॉमी के जगह पहली बार वैक्सीन का प्रयोग साथियों डेवलपिंग इकोनॉमी के द्वारा देश के द्वारा किया जाएगा, और इसमें घाना पहले पहले इसके इस्तेमाल करने को अनुमति दे रहा है। आगे बढ़िएगा, किस बैंक ने export import bank of Korea के साथ 300 मिलियन डॉलर की credit line of master inter bank credit agreement पर हस्ताक्षर कर लिया है? Master inter credit bank agreement पर हस्ताक्षर करने वाला बैंक कौन सा है? तो one and only H D F C, H D F C is absolutely right answer. आगे सवाल होगा, अखिल भारतीय प्रबंधन संघ के तेरहवें प्रबंधन भारत पुरस्कार समारोह में प्रतिष्ठित business business leader of the decade, business leader of the decade पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो साथियों इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है कुमार मंगलम को, बिरला कंपनी के जो हेड कर रहे हैं। चलिए आगे सवाल बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि विश्व चागास रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों इसकी ये मनाया जाता है पंद्रह सॉरी चौदह अप्रैल को, जो कि ऑप्शन में नहीं लिखा हुआ है क्या? फोर्टीन ऑफ अप्रैल को ऑप्शन में नहीं लिखा हुआ है, आप इसको ठीक कर लेना, हम लोग भी उस दिन डिस्कस किए होंगे, तो इसकी जानकारी रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन कहां पर किया गया है? उत्तर पूर्वी भारत का पहला एम्स कहां पे बना है? तो साथियों ये गुवाहाटी में बना है। और गुवाहाटी में भी कहां पे? तो गुवाहाटी के अंदर देखेंगे आसाम में चंगसारी नाम का एक पार्टिकुलर प्लेस है, वहां पे इसका इनॉग्रेशन हुआ है। मिलियस किस देश की नौसेना द्वारा निर्देशित मिसाइल विध्वंसक युद्धपोत है? साथियों एक युद्धपोत है मिलियस, ये किस देश के नौसेना द्वारा निर्देशित है? तो अमेरिका यूएसए की जो नौसेना स्टूडेंट उसके द्वारा निर्देशित है। आप आगे सवाल होगा, खबरों में रहा मेलोलोन्था अरुणाचलेंसिस किस प्रजाति से संबंधित है? तो साथियों इसका संबंध बेटल से है, भृंग से है, जिसको आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। और नाम जैसा है वैसा ही क्षेत्र है। इसकी खोज सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में की नई प्रजातियां हैं, इसके संदर्भ में आप जानकारी रख सकते हो। चलिए, तो ये थे क्विक रिवीजन के सवाल, और क्विक रिवीजन के सवालों के साथ अब हम लोग वापस लौटेंगे और वापस लौट के देखेंगे आज के तमाम नए प्रश्नों को। तो तमाम नए प्रश्न क्या क्या है भाई जो अब हमें देखना है यहाँ पे, उसे एक बार डिस्कस कर लेते हैं। और इससे पहले मैं आपको session में आगे बढ़ाऊं, एक जरूरी जानकारी सबको दे देता हूं। देखो, unacademy के लिए इसमें प्राउड मोमेंट है, जाहिर सी बात है। दिव्या सिकरवार के बारे में आप सबने सुना होगा। महज इन्होंने रिजल्ट नहीं किया बल्कि यूपी पीसीएस के अंदर इन्होंने टॉप करके दिखाया है, प्रूफ करा है कि अगर हौसला हो, जज्बा हो और पढ़ने की ललक हो तो आप कहीं से भी पढ़ाई कर सकते हो। 2020 से लगातार unacademy से जुड़ी रही और आज अपने मुकाम पे है, रैंक वन इन्होंने हासिल करा है। साथियों, unacademy पे लौट कर आ चुका है एक ऐसा ऑफर जिसका इंतजार आप सब खूब करते हो। वो ऑफर है कि एक साल का कोर्स परचेज करो एंड वन ईयर आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे सब्सक्रिप्शन के पैसे। एक साल का लगाओ, एक्सेस दो साल का पाओ। यानी कि अब unacademy के साथ जुड़ करके आप महज सात हजार छह सौ उनचास रुपये में, सेवन सिक्स फोर नाइन, सात हजार छह सौ उनचास रुपये के अंदर स्टूडेंट आप unacademy पे आप अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हो। और रेफरल कोड के तौर पे जो स्टूडेंट आप प्रयोग करेंगे वो कोड होगा S K C ten. S K C ten जो है वो कोड भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आपको 25% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा, अप टू 25%। यानी कि आपको 25% का डिस्काउंट भी, एक एडिशनल बेनिफिट भी, वन ईयर का कोर्स पे वन ईयर एक्स्ट्रा। और unacademy पे भी कोर्सेज का कोई कमी नहीं, इंग्लिश मीडियम का बैच, हिंदी मीडियम का बैच, एनसीईआरटी की क्लास है, आरंभ बीपीएससी पीटी मेंस दोनों के लिए है, पॉलिटी की क्लास, साइंस की क्लास, तो इस तरह के ढेर सारे क्लासेज मिलेंगे। अभी इकोनॉमिक्स का एनसीईआरटी वाली क्लास जो ये स्टार्ट हो चुका है, एनसीईआरटी की ये वाली जो क्लास है ये शाम में पाँच बज के पच्चीस मिनट में आ रहा है। तो आप में से जो लोग भी इन क्लासेज में इनरोल है, अच्छी बात है, प्रयास करिएगा बाकी बच्चे जल्दी से जुड़ने का। चलिए, तो हम लोग वापस लौटेंगे आज के नए प्रश्नों पे फिर से, और नए प्रश्नों की बात करें तो।
क्या आपके कमेंट है सर मैं कॉलेज स्टूडेंट हूँ पार्ट टू में, तो कैसे हम कोर्स लें? आ, मुस्कान, आ, आप कोर्स लेने के लिए अनअकैडमी का ऐप इंस्टॉल करना, अपने मोबाइल नंबर को वहां पे इनरोल करिएगा, ओटीपी वगैरह आएगा और उसमें जाकर के बीपीएससी कैटेगरी सेलेक्ट करना, हाँ, फिर आप वहां से कोर्स परचेज कर सकते हैं। और खास करके मुझे लगता है कि आपके जैसे बच्चे जो अभी कॉलेज गोइंग है उनके लिए बेहतरीन ऑफर है ये, बेहतरीन जिसको कह सकते हैं, क्योंकि दो साल का आपको एक्सेस मिल रहा है। और दो साल का एक्सेस का मतलब जो होता है स्टूडेंट वो ये है कि आपको एक साथ इतनी एक्सेस मिल जाएगी कि आप आराम से अनअकैडमी के साथ अपनी पढ़ाई को बढ़ा सकते हैं। आप कॉलेज भी जा सकते हैं और कॉलेज के साथ साथ आप देखें तो आप घर से भी पढ़ाई कर सकते हैं, आप घर पे बीपीएससी की तैयारी भी कर सकते हैं जो इतनी बड़ी सिलेबस है। तो चलिए session को आगे बढ़ाएंगे स्टूडेंट, और पहला सवाल आज के session का आपके सामने, इसे पढ़िए, बनाने का प्रयास करिए। सभी को बेनिफिट मिलेगा, जो भी बच्चे अभी नया नया इनरोल, अनअकैडमी क्लास नहीं हो रहा है सर, सारे क्लासेज हो रहे हैं भाई। सर एनसीईआरटी फ्री में है, आप बकवास कर रहे हो तो ठीक है करो, फिर बकवास जब करोगे तो करो, फिर उसके उसका कोई जवाब नहीं है। हाँ चलिए देखो, ये पहला सवाल आपके सामने, पहला प्रश्न है कि Nitya Shri Sumathi para badminton international tournament 2023 में किस श्रेणी में स्वर्ण पदक इन्होंने अपने नाम कर लिया है? व्हील चेयर, गंभीर हानि, अस्थायी या निचले अंगों के दुर्बलता गंभीर, वो कौन सा श्रेणी है जिसमें नित्या श्री सुमति ने पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल टूर्नामेंट में पदक अपने नाम कर लिए हैं? ये पहला सवाल आपके सामने, आज का पहला सवाल, जल्दी से देखोगे तो साथियों इसमें जो उन्होंने अपने नाम किया हुआ है S H six, standing short stature, हाँ यानी कि खड़े और छोटा कद के मामले में इन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया पैरा बैडमिंटन में। और इनके बारे में विस्तार से जानकारी है कि ब्राजील के साओ नामक शहर में, साओ पॉल शहर के अंदर जो आयोजन हो रहा था उसमें शानदार प्रदर्शन करते हुए इन्होंने दो स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया है नित्या श्री सुमति ने। 18 वर्षीय नित्या है स्टूडेंट, और इन्होंने महिला एकल फाइनल में पेरू की इनको पराजित कर दिया बाईस से और हराकर गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। <coughs> कैटेगरी लिखा हुआ है तो कैटेगरी को आप यहाँ पे देख सकते हैं। हाँ, जो छोटे कद का जो श्रेणी होता है पैरा बैडमिंटन में, उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। तो पहला सवाल कंप्लीट है, अगला प्रश्न देखोगे। जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा शुरू किया गया उत्तर पूर्वी क्षेत्र पीटीपी एनईआर योजना ने जनजातीय उत्पादों के प्रचार के लिए विपणन और रसद विकास का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य क्या है ये बताना है। पहला कि आदिवासी उत्पादों के व्यापार में शामिल बिचौलियों को लाभ मार्जिन को बढ़ाना, उत्तर पूर्वी राज्यों से जनजातीय उत्पादों के खरीद, रसद और विपणन की दक्षता को सुधार करना, उत्पादों के उत्पादन आदिवासी उत्पादन में भारत के लिए एक निश्चित क्षेत्र तक सीमित करना या फिर पूर्वी क्षेत्र में औद्योगिकरण को बढ़ावा देना। अर्जुन मुंडा के द्वारा स्टूडेंट अभी उत्तर पूर्वी भारत के अंदर जनजातीय उत्पादों के प्रचार और विपणन के लिए शुरुआत करी गई है। पूछा जा रहा है कि इसका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। अब देखो इसमें आप सवाल को अगर अच्छे से पढ़ो तो सबसे ज्यादा रिलेट आपको कौन सा सेंटेंस कर रहा होगा, सबसे ज्यादा रिलेट आपको करेगा ऑप्शन नंबर बी, कि इसका उद्देश्य है उत्तर पूर्वी राज्यों में जनजातीय उत्पादों की खरीद, रसद, उसका लॉजिस्टिक्स और विपणन की दक्षता में सुधार करना। हाँ, is right answer option number B. और इससे जुड़ा हुआ जो तमाम महत्वपूर्ण मामला है आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। असल मणिपुर में इसकी शुरुआत की गई है। हाँ, मणिपुर में इस, इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। मणिपुर के जो मुख्यमंत्री हैं बीरेन्द्र सिंह, वो आपको एक तरफ दिख रहे होंगे और जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। तो वहीं पे इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। 18 अप्रैल 2023 को साथियों मणिपुर में इसकी शुरुआत की गई है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सौराष्ट्र तमिल संगमम, सौराष्ट्र तमिल संगमम का आयोजन किस पहल के तहत किया जा रहा है? एक भारत श्रेष्ठ भारत, डिजिटल इंडिया, स्वच्छ भारत अभियान या मेक इन इंडिया। आपसे सवाल क्या पूछा गया स्टूडेंट, सौराष्ट्र तमिल संगमम का आयोजन किस आधार पर, किसके अंतर्गत किया जा रहा है? जल्दी से इस प्रश्न को देखेंगे। चलिए, बहुत बेहतर, and right answer is obviously. इस प्रश्न को आप अगर रिलेट कर सकोगे तो साथियों आपको पता होगा कि भारत में एक सरकार का स्कीम है जिसे हम लोग बोलते हैं एक भारत श्रेष्ठ भारत। हाँ, और आपने नाम सुना होगा अतुल्य भारत योजना, इनक्रेडिबल इंडिया, और जिसमें भारत की जो तमाम खासियतें हैं, भारत की जो अच्छी अच्छी विशेषताएं उसको दिखाया जाता है। तो उसी के तहत स्टूडेंट सौराष्ट्र तमिल संगमम का आयोजन किया गया है। और कहाँ पे आयोजन हुआ है स्टूडेंट, तो आपने जैसे ही ये नाम सुना होगा सौराष्ट्र, तो सौराष्ट्र आपको पता है कि सौराष्ट्र गुजरात का एक पर्टिकुलर क्षेत्र है और गुजरात में ही इसका आयोजन हुआ है। और सौराष्ट्र गुजरात का सबसे पिछड़ा हुआ क्षेत्र में कंसीडर किया जाता है, तो वहीं पे इसका आयोजन किया गया है। आयोजन कब हुआ स्टूडेंट, तो 17 अप्रैल 2023 को। कहाँ पे हुआ है? गुजरात के सोमनाथ में। हाँ, गुजरात के सोमनाथ में इसका आयोजन प्रारंभ हुआ है, शुरू हुआ है। इस कार्यक्रम का जो उद्घाटन किया गया है साथियों, ये उद्घाटन किया गया है केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा। इसमें वहां के राज्यपाल तमिलसई साउंडराजन तेलंगाना के राज्यपाल जो है, और गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल और केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया जो थे इत्यादि लोग इस पे शामिल हुए थे। यानी कि तमिलनाडु के राज्यपाल भी इस आयोजन के अंदर आए हैं और केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया और गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भूपेंद्र पटेल जैसे जो तमाम महत्वपूर्ण लोग हैं वो सभी लोग इस आयोजन में पार्टिसिपेट करने के लिए आए हैं। तो इसकी जानकारी रखेंगे और आगे बढ़ेंगे तो फिर से हमारे सामने एक सवाल होगा और वह प्रश्न है कि बताओ अग्निवीरों की भर्ती के लिए स्टूडेंट कौन सी कंपनी ने भारतीय सेना की कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन परीक्षा कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन परीक्षा लेने में सहायता प्रदान कर रही है। साथियों अग्निवीर के बारे में आपने पढ़ा होगा कि भारत में चार वर्षों की सैन्य सेनाओं चार वर्षों के लिए भर्तियां करी जा रही हैं और चार वर्षों के बाद जो है वो बच्चों को सेवेंटी फाइव परसेंट बच्चों को रिटायरमेंट दे दिया जाएगा। तो उसके संदर्भ में पूछा जा रहा है कि वह कौन सी कंपनी है जिसने अग्निवीरों के एग्जाम्स जो होगा ना, अग्निवीरों का जो परीक्षा आयोजित होगा उसको करने वाला काम कौन कर रहा है। तो साथियों इसकी डील हो गई है education consultancy services of India, education consultancy services of India जो है वो इस आयोजन को करेगा ऑनलाइन जो एंट्रेंस होंगे और 18 अप्रैल से जो इसकी एग्जाम है स्टूडेंट अग्निवीरों का भारतीय सेना के लिए ये शुरू हो रहा है, इसके लिए जानकारी रखेंगे। एक सौ छिहत्तर स्थानों पे 375 केंद्रों पर ये परीक्षा आयोजित की जाएगी। 26 अप्रैल तक एग्जाम जारी है, यानी कि 18 अप्रैल से लेकर के स्टूडेंट ये 26 अप्रैल तक लगातार एग्जाम चलेगा और भारत में इसके लिए टोटल 375 परीक्षा केंद्र बनाए गए 175 अलग अलग शहरों के अंदर, तो इसकी भी जानकारी रखेंगे। हाँ, and D is absolutely right answer जो एग्जाम को कंडक्ट करेगा। और आप सब यहाँ पे बच्चों को देख सकते हो परीक्षा केंद्र के बाहर ऊपर में लिखा हुआ आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस, तो इसकी जानकारी रखेंगे। और आपको पता है कि ये सर्वोच्च सेवा है ना, ये जो है देश के लिए स्टूडेंट सर्वोच्च सेवा है, तो उसके बारे में भी जानकारी रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल है कि प्रथम बौद्ध वैश्विक शिखर सम्मेलन, साथियों प्रथम बौद्ध वैश्विक शिखर सम्मेलन का विषय क्या था, इसकी थीम क्या थी जिसका आयोजन अभी रिसेंटली किया गया है, इसका थीम क्या है। इसमें देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल हुए हैं और राइट आंसर जो ऑब्वियसली प्रथम विश्व वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन जिसका आयोजन नई दिल्ली में आयोजित किया गया स्टूडेंट, इसका मेन विषय थीम था, यह थीम है स्टूडेंट कि समकालीन चुनौतियों के प्रति प्रतिक्रियाएं, अभ्यास के लिए दर्शन, responses to the contemporary challenges और फिलोसफी टू the practice. हाँ, तो ये इसका थीम था, इसके अंतर्गत इसका आयोजन हुआ है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं देश के माननीय प्रधानमंत्री को और तमाम जो बौद्ध भिक्षु हैं उन्हें इस इसके बारे में जानकारी रखेंगे कि ये कहाँ पे आयोजन हुआ स्टूडेंट। दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया है बौद्ध सम्मेलन का। इस आयोजन में 30 देशों से लगभग 171 प्रतिनिधि और भारतीय बौद्ध संगठन के 150 प्रतिनिधि शामिल हो, हुए हैं। शिखर सम्मेलन का उद्देश्य अन्य देशों के साथ सांस्कृतिक और राजनयिक संबंधों को बढ़ावा देना था। इस आयोजन का क्या उद्देश्य है स्टूडेंट? कि दुनिया के अन्य देशों के साथ जो हमारा कल्चरल और डिप्लोमेटिक रिलेशंस है उसे बढ़ावा देना, उसे आगे बढ़ाना, ये इसका मूल मूल उद्देश्य है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक सहयोग के लिए भारत स्पेन संयुक्त आयोग का बारहवां सत्र आयोजित किया गया है, कहां पर? बारहवां सत्र। ऑप्शन है जोधपुर, न्यू दिल्ली, पुणे या फिर मुंबई के अंदर। जल्दी से कमेंट करेंगे कहां पे यह आयोजन किया गया है, कहां पे यह आयोजन हुआ है। तो साथियों इसमें आपको पता है कि मैक्सिमम समय अगर आपको कोई उत्तर नहीं दिखे, लेकिन अब तो बीपीएससी नेगेटिव मार्किंग कर दिया, अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं करेगा तो ऐसे जो अखिल भारतीय स्तर के जो बैठक होता है, खास करके ये बैठक न्यू दिल्ली में ही होता है। हाँ, इसमें असम सरकार के जो अधिकारी हैं, मंत्री हैं, वो शामिल हो रहे हैं और देश के विदेश मंत्री शामिल हो रहे हैं। तो इसकी जानकारी आप रखेंगे। ये आयोजन कहाँ पे हुआ है भाई? तो तेरह अप्रैल को हुआ है। दोनों पक्षों के देशों के आर्थिक सहयोग से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर चर्चा हुई। हाल ही में भारत और स्पेन सरकारों ने बिजली उत्पादन, शिपिंग, बंदरगाह, पर्यटन, बुनियादी ढांचा, खाद्य प्रसंस्करण, दवा, रक्षा जैसे कई महत्वपूर्ण विषयों पर सहयोग के लिए ये समझौते किए हैं। तो इस स्क्रीन पे इस जानकारी को देख सकते हो। जल्दी से आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। जस्ट सेकंड, चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? तो जरा देखा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल है, किसके द्वारा लिखित पुस्तक the great bank robbery NPS scams and future of regulation इस पुस्तक को लिखा गया है। साथ में एक पुस्तक है बड़ा फेमस, पूछा जा रहा है कि who is the author of this book, इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को लिखा गया स्टूडेंट सब्यासी डैश के द्वारा, और दो लोग हैं बेसिकली, इसके बारे में आप जानकारी रख सकते हैं कि प्रतापी राम और सब्यासी डैश ने नई किताब को लिखा जिसका नाम है द ग्रेट बैंक रॉबरी, सबसे बड़ी बैंक लूट, और भारत के स्वतंत्रता उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ग्यारह घोटालों की इसमें चर्चा की गई है। इस पुस्तक की जो सबसे खास बात है वो क्या है स्टूडेंट, कि जो स्वतंत्रता के बाद ग्यारह बैंक घोटाले जो सबसे बड़े बड़े घोटाले हुए हैं उसके बारे में इसमें विस्तार से चर्चा की गई है, लिखा गया है। पुस्तक का आप यहाँ पे टाइटल भी देख सकते हैं, इसके लेखकों के नाम भी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा।
और जानकारी रखेंगे कि यह किताब जो स्टूडेंट ये Rupa publication India private limited के द्वारा पब्लिश किया गया है। पटाभी राम जो है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है जो तमिलनाडु के चेन्नई में आधारित है और एक लेखक है, तो इनके बारे में भी जानकारी रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला सवाल है कि किस भारतीय अभिनेता को टाइम मैगजीन के द्वारा, साथियों किस भारतीय अभिनेता को टाइम मैगजीन के प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है? Which Indian actor has been included in the list of the Time magazine influential people के तौर पे? अक्षय, सलमान, शाहरुख या फिर आमिर खान को? इसमें से सही उत्तर की पहचान करिए। अरे कहाँ हमने सी पे टिक लगा दिया है? अच्छा इसमें सी हो जाएगा, दोनों नाम दिया हुआ है ना, सॉरी दोनों नाम दिया हुआ है, हमने नीचे ऑप्शन पढ़ा ही नहीं था। C is right answer obviously. चलो अगला सवाल, अब इसके बारे में जानकारी रखना स्टूडेंट कि शाहरुख खान को, हाँ the king of Bollywood Shahrukh Khan को टाइम मैगजीन के द्वारा प्रभावशाली लोगों की लिस्ट में जारी किया गया है, शामिल किया गया है, ठीक है। और <clears throat> इसमें केवल शाहरुख खान नहीं है बल्कि राजा मौली को भी शामिल किया गया, जानकारी रखना। तो शाहरुख खान तो एक्टर है, राजा मौली इसमें निर्देशक है, इसलिए उनके बारे में लोग नहीं पढ़ते हैं। हाँ, और दुनिया के 100 टाइम लोगों की प्रभावशालिता की लिस्ट जारी की गई, जिसमें से एस एस राजा मौली जो कि निर्देशक है वो भी शामिल है, अभिनेता शाहरुख खान भी है, सलमान रुश्दी जो कि इंडियन अमेरिकन लेखक है वो भी शामिल है। तो एक जानकारी है इसके संदर्भ में आप नोट कर लेना। हाँ, शाहरुख खान और एस एस राजामौली। आगे बढ़िए, अगला सवाल फिर से है कि कृषि ड्रोन सब्सिडी प्राप्त कृषि ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन बन गई है? इंडिया की पहली कंपनी स्टूडेंट जिसको जो भारत सरकार ने कृषि ड्रोन पे जो सब्सिडी की घोषणा की है वो प्रदान किया गया, वो कंपनी कौन सी है? तो इसमें से सही उत्तर हो जाएगा Garuda aerospace is right answer. और <coughs> Garuda aerospace is absolutely right answer, option number C. और गरुड़ एरोस्पेस के बारे में क्या जानकारी है तो इसे आप अच्छे से नोट करें कि गरुड़ एरोस्पेस जो स्टूडेंट ऐसी कंपनी है जिसके निवेशक जो है इन्वेस्टर वो महेंद्र सिंह धोनी भी है, इनके बारे में एडवर्टीजमेंट प्रचार भी करते हैं, इसमें पैसे भी लगाए हैं। और ड्रोन स्टार्टअप कंपनी में ये आप ये पहला स्टार्टअप हब बन गया है जिसको सब्सिडी मिला है। सब्सिडी ड्रोन के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है। और इससे क्या होगा स्टूडेंट, तो आपने रिसेंटली पढ़ा होगा कि जब सर एग्रीकल्चर ड्रोन एप्लीकेशन के माध्यम से, इसमें क्या है कि आप आप अब आप क्या कर सकते हैं कि ड्रोन के माध्यम से भारत सरकार ने 100 ड्रोन को भी शुरुआत योजना को भी लॉन्च करने की घोषणा किया था। अब ड्रोन के माध्यम से खेतों के अंदर जो है वो कीटनाशकों का छिड़काव किया जा सकता है और उर्वरकों का भी छिड़काव किया जा सकता है, उस फसल की देखभाल भी की जा सकती है, उसका सेहत का पता लगाया जा सकता है ड्रोन के माध्यम से। तो पहली कंपनी बन गई है गरुड़ एरोस्पेस, हाँ, जो कि इंडिया की ही स्टार्टअप कंपनी, ड्रोन बनाने वाली कंपनी है, जिसको भारत सरकार के द्वारा सब्सिडी प्राप्त हुआ है और महेंद्र सिंह धोनी का इन्वेस्टर से बनी कंपनी जो चल रही है। तो ये तमाम जानकारी आप रखेंगे, आगे बढ़िएगा। इस तरह से ड्रोन लगा हुआ रहेगा और वो खेतों में क्या करेगा, छिड़काव करेगा कीटनाशक का, उर्वरक का। तो अच्छी बात है ये। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट है कि आप अगला सवाल है, केंद्रीय मंत्री द्वारा बंदरगाहों पर ग्यारहवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया गया है, उस केंद्रीय मंत्री का नाम क्या है? सुब्रमण्यम जयशंकर या निर्मला सीतारमन, या ऑप्शन में लिखा हुआ है आपको आपको जो अगला नाम दिख रहा होगा स्टूडेंट वह है पशु पशुपति कुमार पारस या फिर नितिन गडकरी। तो स्टूडेंट आपने जानकारी रखना है कि बंदरगाह का जो मंत्रालय है, बंदरगाह का जो विभाग है, वह नितिन गडकरी जी ही देखते हैं मोटे तौर पे। तो केंद्रीय मंत्री जो है नितिन गडकरी जिसमें उन्होंने मुंबई में आयोजित बंदरगाहों, नौवहन और रसद पर ग्यारहवें द्विवार्षिक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया है। वे सार्वजनिक परिवहन देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, सरकार को बढ़ावा देने पर उन्होंने जोर दिया है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की ओर से महाराष्ट्र में पांच छह लॉजिस्टिक पार्क स्थापित किए जाएंगे, इसकी भी घोषणा की गई है। तो साथियों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं केंद्रीय जो परिवहन मंत्री है नितिन गडकरी, उन्होंने मुंबई में आयोजित आयोजित इस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में इंडिया को रिप्रेजेंट किया है, भारत के तरफ से उन्होंने अपने वक्तव्य प्रस्तुत करे हैं। चलिए अभी हम लोगों ने इसमें टोटल 10 सवाल कर लिए हैं और 10 प्रश्नों के बाद अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे मतलब नेक्स्ट होगा क्वेश्चन नंबर 11। अगर आप पहली बार इस क्लास में हैं तो प्रयास करिएगा रेगुलर रहने का, मैक्सिमम बच्चे तो रेगुलर ही हो, क्योंकि इस क्लास के अंदर हम लोगों ने एक ही प्रयास किया है कि सीधी बात नो बकवास, ज़्यादा से ज़्यादा फोकस हमारा पढ़ने पे होता है, इंटरटेनमेंट पे नहीं। और ये प्रयास काफ़ी दिनों से चल रहा है, हाँ, और बिल्कुल सफल प्रयास है, तो आप सभी प्रयास करिएगा, लगातार इसमें बने रहे। आगे सवाल क्या है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन, और लाइक कर लो, हाँ लास्ट में मैं काउंट करता हूं तो लाइक बहुत कम होता है। जैसे अभी 147 बच्चे हमें दिख रहे हैं, कम से कम 147 लाइक तो होना ही चाहिए एटलीस्ट, ये अच्छी बात नहीं होगी। हाँ जल्दी से एक बार लाइक कर लो, और अगर लाइक कम करोगे तो कल देखे थे session नहीं हो पाया था ना, वैसे ही होगा, कंप्यूटर जी बुरा मान जाएंगे। हाँ तो प्रयास करिएगा लाइक कर लेने का जल्दी जल्दी से। अभी मात्र 58 लोगों ने लाइक किया है, ये अच्छी बात नहीं है। अच्छा विश्व धरोहर दिवस, हाँ कौन सा दिवस है? विश्व धरोहर दिवस, वर्ल्ड हेरिटेज डे कब ऑब्जर्व किए जाते हैं?
पंद्रह, सोलह, सत्रह या अठारह। आप में से कुछ लोगों का उत्तर बिल्कुल सही है, कुछ लोगों का उत्तर एकदम से खराब है। <laughs> आपको बताना कि सही उत्तर क्या होगा इसमें, जल्दी जल्दी से कमेंट करिएगा। सर PDF कहाँ पर मिलेगा? PDF के लिए आपको एक ही जगह आपको जाना है और वह जगह है जो स्टूडेंट वह है अनअकैडमी एसकेसी। हाँ चलिए तो जल्दी से देखेंगे और चलिए बहुत बेहतर student, right answer is obviously आप में से मैक्सिमम लोगों ने इसमें बिल्कुल सही उत्तर किया है, वेरी गुड। हाँ देखो इसमें जो सही उत्तर है वो obviously D is right answer. विश्व धरोहर स्थल दिवस जो है 18 अप्रैल को है और यह है विश्व विरासत स्थल। स्टूडेंट प्रत्येक वर्ष 18 अप्रैल को यह दिवस मनाया जाता है। विरासत स्थलों को संरक्षित करना उस आ, उसके लिए ये दिवस मनाया जाता है। किसके द्वारा स्टूडेंट? तो आई आईकॉमोस के द्वारा, हाँ, स्मारक और स्थलों पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद के द्वारा। एंड ये ना केवल मानव संरचनात्मक और उत्कृष्ट कृत हो बल्कि आ, बल्कि अतीत के समय के स्मरण को भी याद दिलाता है। हाँ, और जब भी हम लोग बात करते हैं विरासत स्थलों की तो जानकारी रखना कि विरासत स्थलों के बारे में अगर हम लोग बात करें स्टूडेंट तो दो बातें हमें अपने जहन में रखना चाहिए। सबसे पहली बात कि विरासत स्थल को रिकॉग्नाइज करने का काम कौन करती है, तो आप सबने जानकारी रखी होगी यूनेस्को का ये काम है। और भारत में वर्तमान में जो विरासत स्थल है वो 40 है ना, एम आई राइट और रॉन्ग? आप हमें बता सकते हैं कमेंट करके कि भारत में वर्तमान में जो टोटल विरासत स्थलों की जो सूची स्टूडेंट लिस्ट है उसमें कुल 40 स्थलों के नाम जो है वो दर्ज है, शामिल है। इस जानकारी को भी रखेंगे। आगे बढ़िएगा कि सेकंड हेल्थ वर्किंग ग्रुप, अगला सवाल है कि जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत स्टूडेंट दूसरी हेल्थ वर्किंग ग्रुप की बैठक जो है ये कहां पर आयोजित होनी है? तो साथियों अभी जी ट्वेंटी जो है वो लगातार छाया हुआ है और जी ट्वेंटी लगातार छाया हुआ इसी क्रम में ये जो इसकी बैठक होनी है स्टूडेंट ये it is propose to be held in it is propose to be held in it is propose to be held in obviously इसमें हम लोग देखेंगे तो राइट आंसर है कि इसका आयोजन जो है स्टूडेंट महाराष्ट्र के अंदर होना है और महाराष्ट्र में जी ट्वेंटी की दूसरी हेल्थ ग्रुप की बैठक होगी। हाँ, इसमें 19 जी ट्वेंटी सदस्य देश, 10 आमंत्रित राज्य और 22 अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के 100 से अधिक प्रतिनिधि शामिल होंगे। ये मुंबई में बैठक जो है स्टूडेंट हुआ है, इसके बारे में जानकारी रखेंगे।
माफी चाहूंगा इस पे थोड़ा सा इसको करेक्ट कर लोगे क्या, इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना स्टूडेंट। एक्चुअली ये बैठक जो है ये महाराष्ट्र नहीं होगा, है यहाँ पे गलत हो जाएगा ये महाराष्ट्र, इसमें इसका आयोजन जो है स्टूडेंट गोवा के अंदर किया गया है, गोवा के अंदर इसका आयोजन हुआ है। और इसमें आप स्क्रीन पे देख सकते हो इसका आयोजन से जुड़ा हुआ जो डेट है, हाँ इसका आयोजन से जुड़ा हुआ जो डेट है 17 से लेकर के 18 या 19 अप्रैल तक इसके आयोजन होना है, 19 अप्रैल तक गोवा में। तो गोवा में इसका आयोजन हुआ है, इसकी जानकारी रख लेना गोवा में। और जी ट्वेंटी के दूसरे स्वास्थ्य कार्य समूह की प्राथमिकता पर आधारित इसकी बातें की गई है। सुरक्षित, प्रभावी, गुणवत्तापूर्ण, सस्ती चिकित्सा कैसे होगा लोगों तक, उसको है। आ, उसके बाद है सार्वजनिक सार्वभौमिक यूनिवर्सल हेल्थ फैसिलिटी कवरेज को लोगों तक पहुंचाना, तो उससे जुड़ा हुआ ये आयोजन था जो गोवा में हुआ है। इंग्लिश में अगर आप पढ़ते होंगे तो पूरी जानकारी स्क्रीन पे है इंग्लिश वाले बच्चों के लिए। और मैं जो लोग इंग्लिश में पढ़ते होंगे उनको एक ही चीज़ सजेस्ट करूंगा कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फोकस जो है स्टूडेंट वो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फोकस PDF पे करिएगा। हाँ, PDF में सारा चीज़ इसलिए मैं डलवा रहा हूँ ताकि आप इंग्लिश में जो भी अपनी चीज़ें देखना चाहते हो वहाँ पे आपको दिख जाएगा। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट है कि डिजिटल स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023, डिजिटल स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन भारतीय उद्योग परिसंघ और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से किस शहर में हुआ है, किस शहर में? तो स्टूडेंट इसका भी आयोजन जो है ये पणजी में हुआ है, गोवा के अंदर। और आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं, आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं स्टूडेंट प्रमोद सावंत को, हाँ प्रमोद सावंत को आप देख सकते हैं जो कि गोवा के मुख्यमंत्री हैं। इसमें जानकारी रखिएगा कि इसका आयोजन में स्टूडेंट भारत सरकार के परिवार कल्याण मंत्रालय के अलावा भारतीय उद्योग परिसंघ CII confederation of Indian industry भी शामिल है। इस आयोजन का विषय था एक साथ एक स्वास्थ्य का निर्माण और स्वास्थ्य समानता में सुधार। एग्जाम के अंदर सबसे जो सब महत्वपूर्ण सवाल हो सकता है इसमें वो ये है कि डिजिटल हेल्थ समिट जो 2023 का हुआ ये कहाँ पे हुआ है? तो पणजी में हुआ स्टूडेंट, गोवा के अंदर। और अगली जानकारी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इसका थीम क्या था। तो स्टूडेंट थीम के बारे में जानकारी रखना, इसका थीम है एक साथ एक स्वास्थ्य का निर्माण और स्वास्थ्य समानता में सुधार। हाँ, ये इसका थीम था। आगे बढ़ेंगे, अगली जानकारी होगी। नेक्स्ट है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्वांखर गांव में सर नीमा तसो सुम नामिम नखांग यानी कि गोनपा का उद्घाटन किया है? भाई ये क्या फजीहत है, हम पहली बार ऐसे ऐसे नाम पढ़ते हैं, कॉम्प्लिकेटेड नाम, तो हमें मजा आता है ना। <laughs> मजा क्यों नहीं आए? हाँ, जब राज्य जो है वही थोड़ा अटपटा सा है तो फिर ऐसे नाम तो पढ़ना ही पड़ेगा।
चलिए जी ट्वेंटी पे वीडियो, अब जी ट्वेंटी पे कितना वीडियो बनाओगे आप, लेकिन थोड़ा हो जाने दो और अभी दो चार, तो हम लोग एग्जाम से पहले मैं करवा दूंगा आपको। तब तक हम लोग चूंकि अभी और भी कई सारी बैठकें हैं, तो जाहिर सी बात है स्टूडेंट कि इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया है, तो स्टूडेंट अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जिनका नाम है पेमा खांडू, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। D is absolutely right answer. आप स्क्रीन पे इन्हें देख भी सकते हो। और क्या नाम है स्टूडेंट इसका, तो अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले के अंदर ग्वांखर गांव में गोनपा का उद्घाटन किया गया। गोनपा एक मनुष्यों की भलाई और बेहतरी के लिए, विशेष रूप से सार नीमा तुसु सम और सामान्य रूप से सभी बौद्धों के लिए एक बहुत ही ऐतिहासिक महत्व है। और ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में गोनपा पतन के कगार पर था, लेकिन इसे एक नए ढांचे के साथ बहाल किया गया है, लागू किया गया है। देखिए दो तीन बातें जिसको आप नोट कर लेना, हाँ, कि जो ये गोनपा का जो आयोजन है, गोनपा का आयोजन स्टूडेंट बौद्धिज्म से जुड़ा हुआ है और एक हिस्टोरिकल इसके इंपॉर्टेंस को आप यहाँ पे देख सकते हो, ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में से उससे जुड़ा हुआ है। और उद्घाटन कहाँ पे हुआ है, तवांग में। तवांग तो ऐसे भी पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, बौद्ध मठ है यहाँ पे। तवांग अरुणाचल प्रदेश में, वहां के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने इसका इनॉग्रेशन किया है, उद्घाटन किया है। तो इस जानकारी को आप रखेंगे। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट है, अगला सवाल होगा कि Chennai metro rail limited, Chennai metro rail limited के मल्टी मॉडल और टिकट एकीकरण योजना के हिस्से के रूप में student national common mobility card या फिर सिंगारा चेन्नई कार्ड के लिए किस बैंक के आ, किस बैंक के साथ सहयोग किया है? चेन्नई मेट्रो ने मल्टी मॉडल टीकाकरण या किसके लिए अभी आ, एक कार्ड डेवलप किया गया स्टूडेंट, मल्टी मॉडल कार्ड, जिसमें ट्रैवलिंग, शॉपिंग वापिंग सब कर सकते हो। तो किस बैंक के साथ इन्होंने समझौते किए हैं, उस बैंक का नाम क्या है? साथ ही उस बैंक का जो नाम है स्टूडेंट, ऑब्वियसली यह समझौता किया गया है सिंगारा चेन्नई के लिए स्टूडेंट एसबीआई के साथ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। आप स्क्रीन पे इस कार्ड को देख भी सकते हो, एसबीआई लिखा हुआ और यहाँ पे लिखा हुआ है Singara Chennai one city one card. आपको शॉपिंग करना है, ट्रैवलिंग करना है, कुछ भी करना है, अब आप मेट्रो, एनएमडीसी बसों, किसी भी ट्रेन व्रेन में सफर करो, आपने एक ही कार्ड पास में रखना है, इसी कार्ड से आपको सारे पेमेंट जो है वो हो जाएगा। और इस कार्ड को स्पॉन्सर कौन कर रहा है स्टूडेंट? तो इस कार्ड को स्पॉन्सर करने का काम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, एसबीआई के द्वारा। और कार्ड की पहचान सरकारी पहचान प्रस्तुत करने पर निःशुल्क प्राप्त किया जा सकता है इस कार्ड को। और अगला सवाल है कि एसबीआई द्वारा चार्ज किए गए 1.8 परसेंट कमीशन के साथ इसे 100 से 2000 रुपए तक के नगद के साथ प्रीलोड किया जा सकता है। कार्ड को एसबीआई बैंक खातों से लिंक करने का विकल्प जल्द उपलब्ध हो जाएगा। यानी कि एक ऐसा कार्ड है जिससे आपको पूरा शहर में आप घूम सकते हैं, अलग अलग जगह उसको पेमेंट कर सकते हैं। शेखर राव को किस बैंक का अंतरिम एमडी और सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया? अंतरिम एमडी का मतलब हो गया कि वो अभी परमानेंट नहीं होंगे, बल्कि कुछ दिनों के लिए वो कार्यरत होंगे, तो इसकी जानकारी रखेंगे। हाँ, और साथ ही उस बैंक का नाम है कर्नाटका बैंक। कौन सी बैंक है? तो कर्नाटका बैंक। स्क्रीन पे आप इन्हें देख सकते हो, यहाँ पे स्क्रीन पे आप इन्हें देख सकते हो, आ, शेखर राव। और शेखर राव को स्टूडेंट आरबीआई ने कर्नाटक बैंक के अंतरिम निदेशक और सीईओ के रूप में मान्यता दे दिया। तीन महीने की अवधि के लिए के लिए स्टूडेंट नियमित एमडी और सीईओ की नियुक्ति तक जो भी पहले होगा वो नियुक्त किए जाएंगे। राव ने महाबलेश्वर एमएस का स्थान लिया है और इस भूमिका से पहले वो बैंक में कार्यकारी निदेशक के रूप में कार्यरत थे। जानकारी रखना इनको टेम्पररी बेसिस पे इनको नियुक्त किया गया है। हाँ, इनकी जो नियुक्ति है स्टूडेंट थ्री मंथ्स के लिए है, तीन महीने के लिए है और तीन महीने के दौरान कर्नाटक बैंक में अस्थायी एमडी और सीईओ अपॉइंट हो जाएंगे और उससे पहले जब भी अपॉइंट हो जाएंगे तो इनकी छुट्टी हो जानी है। तो इनके बारे में ज़्यादा डिस्कस करने से कोई फायदा हमें फिलहाल नहीं होने वाला। देखिए अगला सवाल है कि महाराष्ट्र भूषण, साथियों महाराष्ट्र भूषण से किस किसे सम्मानित किया गया है? महाराष्ट्र भूषण से किसे सम्मानित किया गया है? अब ये नाम सब एक ही जैसा लग रहा है, इसमें से हम सबको देखना होगा कि महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है। चलिए इसमें सही जानकारी होगा स्टूडेंट कि डॉक्टर डॉक्टर अप्पा साहब धर्मा धर्माधिकारी को सम्मानित किया गया है। और सम्मानित करने का कार्य में आप देख सकते हैं कि इसमें स्टूडेंट जो उप मुख्यमंत्री हैं, केंद्रीय गृह मंत्री हैं और संबंध संबंधित व्यक्ति जो है, और <coughs> एकनाथ शिंदे साहब आपको पीछे दिख रहे होंगे, हाँ, तो उनको दिया गया है। अप्पा साहब धर्माधिकारी एक प्रसिद्ध समाज सुधारक है। उनके पिता जो है वो नाना साहब धर्माधिकारी थे। नाना साहब के बारे में आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट, इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया है और उनके काम को देखते हुए अप्पा साहब को 2017 में साथियों पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। नाना साहब धर्माधिकारी फाउंडेशन द्वारा जलवायु परिवर्तन जैसे विषयों पर काम करते 2015-2021 तक कुल लगभग छत्तीस लाख इकसठ हजार पेड़ लगाया है। ध्यान से समझोगे इनको क्यों सम्मानित किया गया है। अप्पा साहब का जो फाउंडेशन है ना स्टूडेंट, अप्पा साहब का फाउंडेशन, ये फाउंडेशन पर्यावरण संरक्षण, पौधारोपण, वृक्षारोपण, फॉरेस्ट्रेशन के लिए काम करता है। और इस डेटा को देखें कितना महत्वपूर्ण डेटा है। 2015 से लेकर 2021 के बीच में इन्होंने लगभग देश के अंदर महाराष्ट्र के क्षेत्रों में छत्तीस लाख इकसठ हजार हाँ पौधारोपण किया है। तो अपने आप में एक बहुत ही सराहनीय प्रयास है इनका, और जाहिर सी बात है इस प्रयास के लिए इन्हें सम्मानित करना तो बनता है। हाँ, तो इस जानकारी को रखेंगे, उसके बाद आगे हम लोग बढ़ेंगे। तो नेक्स्ट है कि प्रतिष्ठित प्रवासी भारतीय सम्मान किसे प्रदान किया गया है? प्रतिष्ठित प्रवासी भारतीय सम्मान किसे प्रदान किया गया है? और साथ ही ये पुरस्कार दिया गया है राज सुब्रमण्यम को। और राज सुब्रमण्यम को ही क्यों दिया गया भाई, तो आप इनके बारे में जानकारी रख सकते हैं। ये भारतीय मूल के व्यक्तियों और भारतीय डायस्पोरा को भारत द्वारा दिए जाने वाले सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। पहले इस चीज को समझेंगे। ये जो पुरस्कार दिया गया ये सर्वोच्च पुरस्कार है और वैश्विक परिवहन दिग्गज फेडेक्स के अमेरिकी सीईओ है राज सुब्रमण्यम, और उनको इस प्रवासी भारतीय सम्मान प्रदान किया गया है। फेडेक्स के बारे में आप सबने जानकारी रखा होगा स्टूडेंट। फेडेक्स का एक कुरियर सर्विसेज, एक लॉजिस्टिक सर्विसेज जो वर्ल्ड लेवल पे प्रोवाइड करता है, उसके इंडियन अमेरिकी सीईओ है। फेडेक्स के सीईओ का नाम क्या है स्टूडेंट? राज सुब्रमण्यम। और भारतीय मूल के डायस्पोरा और भारतीय मूल के लोगों में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। सुब्रमण्यम को इंडिया हाउस के एक समारोह में अमेरिका में यह पुरस्कार जो भारत के अमेरिका के राजदूत हैं तरनजीत सिंह संधू, उनके द्वारा इन्हें प्रदान किया गया है। तो इस जानकारी को रखेंगे। और फेडेक्स कंपनी के सीईओ और एमडी दोनों के पद पे कार्यरत हैं, तो उन्हें सम्मानित किया गया स्टूडेंट। ये सीईओ भी है और कंपनी के चेयरमैन भी है। तो अच्छी बात है कि कोई भारतीय इतनी बड़ी एमएनसी को, मल्टीनेशनल कंपनी को हेड कर रहा है और उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इनका नाम नहीं भूलना है हाँ सभी लोगों को। इनका नाम है राज सुब्रमण्यम और राज सुब्रमण्यम को सम्मानित किया गया है प्रवासी भारतीय पुरस्कार से। नेक्स्ट है हाथी बचाओ दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? हाथी बचाओ दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो स्टूडेंट प्रति वर्ष इसका आयोजन 16 अप्रैल को होता है। इस वर्ष भी आयोजन हुआ है 16 अप्रैल को हाथी बचाने के लिए है। और इस वर्ष का जो थीम है वह है एक सतत कल के लिए हाथियों के आवास की रक्षा करना है। और इसके बारे में तमाम महत्वपूर्ण जानकारी। तो और पहली बार जो ये आयोजन हुआ था स्टूडेंट, ये 2012 में हुआ था और 2012 से लेकर के अब तक लगातार इसका आयोजन किया जा रहा है, हाथियों को बचाने का आयोजन। और आपने जानकारी रखी रखनी है कि स्टूडेंट हाथी जो है, हाथी ये झारखंड का राजकीय पशु है, झारखंड का राजकीय पशु है। और एग्जाम में आपको बीपीएससी के अंदर ऐसे सवाल दिख जाएंगे ऑलरेडी कि बताओ भारत के, बिहार के पड़ोसी राज्य झारखंड का राजकीय पशु का नाम क्या है, इस तरह के क्वेश्चंस तो आप इसे करेंगे। और आप में से लोगों ने नाम सुना है दलमा अभ्यारण्य के बारे में, ये भी झारखंड में है।
दलमा अभ्यारण्य नोट कर लेना स्टूडेंट, ये झारखंड में पड़ता है, जमशेदपुर के नियर अबाउट है। और दलमा अभ्यारण्य से स्टूडेंट भारत में शुरू किया गया था हाथी प्रोजेक्ट, हाँ प्रोजेक्ट हाथी, इसकी शुरुआत की गई थी, तो ये भी नोट कर लेना है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है, अगला सवाल होगा कि सियाचिन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाते हैं? सियाचिन दिवस साथियों प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसे प्रतिवर्ष तेरह अप्रैल को मनाया जाता है। और सियाचिन के बारे में देखो, ये हिस्टोरिकल जानकारी है कि उन्नीस सौ चौरासी में, ईयर वाज 1984, जब ऑपरेशन मेघदूत चला गया था और उसके बाद क्योंकि ग्लेशियर पाकिस्तान और चीन के साथ जो वो सीमा साझा करता है, ये जो ग्लेशियर है सियाचिन ग्लेशियर स्टूडेंट, यहाँ पे माइनस में टेम्परेचर होता है। अपने सैनिकों को देखा होगा कई सारे गानों वानों में, या बहुत सारे इस पे डॉक्यूमेंट्री भी बने हैं, बहुत सारे वीडियो पोस्ट होते हैं, पिक्चर्स आता है। तो सियाचिन जो है ये सबसे ठंडा स्थल है, यहाँ पे टेम्परेचर माइनस में होता है, अभी भी माइनस में होगा, और यहाँ पे भारतीय सेना जो है वो देश की रक्षा करता है। तो सियाचिन में स्टूडेंट जो ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया था उन्नीस सौ चौरासी में, तो उसी का उनचालीसवां वर्षगांठ के तौर पे सियाचिन दिवस जो है वो मनाया गया है। तो इसकी जानकारी आप यहाँ पे रखेंगे। और चलिए, तो ये सवाल यहाँ पे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है फटाफट से। हाँ, अब सियाचिन वॉरियर्स इस सबसे महत्वपूर्ण चुनौती युद्ध क्षेत्र का मौसम बदलने के बाद भी देश की रक्षा करते हैं। ऑपरेशन मेघदूत की शुरुआत स्टूडेंट पिछले उनचालीस वर्षों के दौरान ग्यारह हजार से अधिक सैनिकों के कर्तव्य के दौरान सर्वोच्च बलिदान दिया गया है। इस जानकारी को रखेंगे। पिछले उनचालीस वर्षों के दौरान लगभग ग्यारह हजार से अधिक सैनिकों ने अपनी सर्वोच्च बलिदानी दी है, उन्होंने मौत को प्राप्त करा है। ये जानकारी रखिएगा। चलिए, अब इतने सवालों को हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। देन अब बारी है बिहार के current affairs की। तो bihar current affairs में देखते हैं आज का न्यूज क्या है। bihar current affairs में न्यूज क्या है। एक तो न्यूज बहुत कम आ रहे बिहार से, हाँ, और उसमें से भी एक न्यूज आप स्क्रीन पे देख सकते हो, इसे स्क्रीन पे आप देखें। स्टूडेंट, बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने एनआईटी से सर्वे करवाया है।
NIT National Institute of Technology NIT से सर्वे करवाया है और घोषणा किया है कि बिहार के 30 विरासत स्थलों पर अब आपदा आने पर भी उसे सुरक्षित रखा जा सकता है। और ये 30 विरासत स्थल कौन है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा है क्या? अगर आपको स्क्रीन पे ये दिखे तो अच्छी बात है, नहीं तो PDF में दिखेगा, पूरा लिस्ट बना हुआ है। हाँ, जैसे बाबू वीर कुंवर सिंह जन्मस्थली जगदीशपुर भोजपुर, इसको सुरक्षा देना है। Ara house Maharaja college compound Ara, इसको सुरक्षित रखना है। दाऊद खान का किला दाऊद नगर औरंगाबाद को सुरक्षित रखना है। आर्कियोलॉजिकल साइट खेरी भागलपुर, इसे इस तरह से तमाम जगह है, गया, बोधगया, हाजीपुर, जहानाबाद, मुजफ्फरपुर, पटना सिटी, मुंगेर, इन तमाम स्थलों, सहरसा, सासाराम, सारण, वैशाली, पश्चिमी चंपारण, तो ये जो तमाम स्थल है इन सभी स्थलों को सुरक्षित रखने के लिए इसकी विश्व विरासत स्थल दिवस जिस दिन मनाया गया था उसी दिन इसकी शुरुआत की गई है। अब इन क्षेत्रों को इतना सुरक्षित बनाना है कि बाढ़, भूकंप या आग, वज्रपात जैसी प्राकृतिक आपदाओं का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़े। हाँ, तो उसके उसके दृष्टिकोण से इसको सुरक्षित बनाना है। और चलिए, तो इस जानकारी को अभी आप रखेंगे और हम लोग अब लौटेंगे अपने session में। कल के सवालों को करना है, कल के प्रश्नों को कितने लोग चाहते हो कि करवा दिया जाए? अगर आप चाहते हैं कि कल के सवालों को कर लेना है हमें, तो आप हमें जल्दी जल्दी से बताओ कि आप रेडी हो। 18 अप्रैल था ना कल, तो 18 अप्रैल के सवालों को करने के लिए अगर तैयार है तो कमेंट करके बताइए। कल नहीं हुआ था session. चलिए 20 मिनट 25 मिनट लगेगा, थोड़ा सा प्रयास करेंगे कि जल्द जल्दी जल्दी तो जो सवाल छूटा है उसको करवा देते हैं, PDF भी आपको भेज दूंगा। हाँ, अरे हो जाएगा जल्दी, चिंता नहीं करो, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। हाँ, बस थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो हो जाएगा जल्दी। चलिए सवालों को देखना है एक एक करके और कमेंट करते चलोगे। हाँ, पहला सवाल आपके सामने दिख रहा है स्क्रीन पे। सुबह सुबह इतनी गर्मी क्यों होती है भाई?
चलिए, एक क्वेश्चन नंबर वन है और पहला सवाल अच्छे से पढ़ोगे, सवाल है कि बेंगलुरु में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स फोर में महिलाओं की लंबी छलांग को किसने जीत लिया है? साथियों इस छलांग को शैली सिंह ने जीता है। आप स्क्रीन पर इनके बारे में देख सकते हो कि बेंगलुरु में इंडियन प्रिक्स में स्टूडेंट इन्होंने जीत दर्ज करी है। केंद्रीय युवा मामलों के मंत्री जो है स्टूडेंट अनुराग सिंह ठाकुर ने इन्हें बधाई दी है। 6.76 मीटर का इन्होंने छलांग लगाया है। हाँ, जो इन्होंने जंप करा वो कितने का मीटर है स्टूडेंट? लगभग साढ़े छह मीटर। और इन्होंने इतिहास रच दिया है, दूसरा सबसे लंबा छलांग लगाने वाली प्लेयर हो गई है। और इसके साथ शैली सिंह स्टूडेंट एशियन स्पोर्ट्स के लिए क्वालिफाई कर गई हैं। तो इनके बारे में बेंगलुरु में इसका आयोजन हुआ था। चलिए, स्क्रीन पे आप शैली सिंह को देख भी सकते हो जिन्होंने अभी सबसे लंबी छलांग लगा दी है। इंडियन ग्रैंड प्रिक्स बेंगलुरु के अंदर इसका आयोजन हुआ था। नेक्स्ट है कि आर्मी कमांडर्स कॉन्क्लेव 2023 क्या है? आर्मी कमांडर कॉन्क्लेव 2023 जो है ये क्या है? What is this conclave? और इसके बारे में सही उत्तर की पहचान करिए। हाँ, तो देखिए ये जो कॉन्क्लेव है student basically an institution platform for the conceptual level deliberation है, वैचारिक स्तर के लिए विचार विमर्श के लिए स्टूडेंट एक संस्थान है। और इसके बारे में तमाम जो जानकारी वो आप यहाँ पे देख सकते हो। इसमें दो तरह की बैठकें आयोजित हो रही हैं। हाँ, ये द्विवार्षिक आर्मी कमांडर्स कॉन्क्लेव है जो हाइब्रिड प्रारूप में जिसकी बैठकें हो रही है। सत्रह से इक्कीस अप्रैल तक स्टूडेंट इसमें दो तरह से बैठक होगी। पहला बैठक जो स्टूडेंट वो स्क्रीन पे देख सकते हो कि पहली बैठक आभासी रूप से होगा और दूसरा बैठक दिल्ली में आयोजित होगा। यानी कि एक तरफ इसका आयोजन जो है स्टूडेंट वो आभासी होगा, दूसरा, और इसमें जितने भी सेनाओं के हेड हैं, chief of defence staff, chief of the naval staff, chief of the air staff, army commanders के कॉन्फ्रेंस को संबोधित करेंगे। यानी कि तीनों सेनाओं के जो हेड है वो उसे संबोधित करेंगे। और इसका थीम रखा गया है परिवर्तन का वर्ष 2023, हाँ 2023 the year of transformation. तो इसमें आप देख सकते हैं सेना के जितने अधिकारी हैं, चाहे वायु सेना हो, जल सेना हो, थल सेना हो, तमाम अधिकारी इसमें बैठक में शामिल हो रहे हैं। अगला सवाल है कि IFGE और CBG प्रोड्यूसर्स फोरम द्वारा आयोजित संपीड़ित बायोगैस पर दो दिवसीय वैश्विक सम्मेलन का विषय क्या था? साथियों दो दिवसीय वैश्विक सम्मेलन का जो विषय है वो है कि मजबूत सीबीजी फाउंडेशन और ग्रोथ के लिए प्रोग्रेसिव पॉलिसी फ्रेमवर्क की ओर। तो इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे जानकारी रखेंगे। और इसका जो आयोजन किया गया स्टूडेंट, ये दो दिवसीय आयोजन था जिसका आयोजन नई दिल्ली में हुआ है सत्रह अठारह अप्रैल को। भारत सरकार का जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय है उसने इस सम्मेलन को आयोजित किया है। हाँ, तो इस विषय को भी आप स्क्रीन पे समझ सकते हो। आगे बढ़िएगा, पंचायती राज मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार सप्ताह कब मनाया जाएगा? तो साथियों राष्ट्रीय पंचायती राज्य जो पुरस्कार सप्ताह जो है ये कब से कब तक है, किस डेट से किस डेट तक? तो यहाँ पे हम लोग अगर डेट की बात करें तो इसमें हम लोग देखेंगे कि सत्रह से लेकर के इक्कीस अप्रैल तक, हाँ सत्रह से लेकर के इक्कीस अप्रैल तक इसका आयोजन किया जाएगा। And option number C is right. और अभी तो आयोजन, जैसे अभी इसका आयोजन होगा ना, तो इस आयोजन के बाद हम लोग इसके बारे में एक बार और पढ़ेंगे कि भारत में किस पंचायत को सम्मानित किया गया, कौन कौन से पुरस्कार दिए गए हैं। तो अभी तो पूरे वीक तक ये आयोजन चलेगा। इस आयोजन को कौन करवा रहा है भाई? तो पंचायती राज मंत्रालय। और पंचायती राज मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो सबने जानकारी रखना है कि इसका, इनके जो मंत्री हैं वह स्टूडेंट गिरिराज सिंह, हाँ बिहार के ही है सांसद बेगूसराय से गिरिराज सिंह, ग्रामीण और पंचायत मंत्री। वो इस कार्यक्रम का उद्घाटन करेंगे, पूरे सप्ताह भर चलेगा ये कार्यक्रम। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इत्यादि जो है उनका भी संबोधन इसमें शामिल है। तो तमाम मंत्री और बाकी लोग, राष्ट्रपति महोदय इसका उद्घाटन करेंगे और तमाम जो मंत्री और बाकी लोग हैं वो इसमें शामिल होंगे। और राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 के बारे में जानकारी ये रखना कि यह पुरस्कार उसमें चार अलग अलग श्रेणी में प्रदान किया जाएगा। हाँ, चार अलग अलग श्रेणी में दिया जाएगा। अब अभी घोषणा नहीं हुआ इसलिए हम लोग नाम नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। आगे सवाल होगा कि Femina Miss India 2023, Femina Miss India 2023 का खिताब जो है किसने जीत लिया है? तो स्टूडेंट आपने, हमने टेलीग्राम पे भेजा भी था शायद, नंदिनी गुप्ता, नंदिनी गुप्ता स्क्रीन पे आप देख सकते हो। अभी तीनों तो एक ही जैसी दिख रही है, लेकिन जो बीच में स्टूडेंट ये है नंदिनी गुप्ता। स्टूडेंट इन्होंने 15 अप्रैल को इम्फाल में आयोजित होने वाले फेमिना मिस इंडिया का खिताब अपने नाम कर लिया। अब फेमिना इन्होंने जीत लिया, इसका मतलब क्या है कि मिस वर्ल्ड 2024, अब जब मिस वर्ल्ड 2024 का जो आयोजन होगा तो मिस वर्ल्ड 2024 में भारत के तरफ से शामिल होने के लिए कौन जाएंगे भाई? नंदिता गुप्ता, हाँ नंदिनी गुप्ता। आगे सवाल होगा कि आ, हाल ही में एलआईसी के नए मुख्य निवेशक अधिकारी किसे बनाया गया है? एलआईसी के मुख्य निवेशक अधिकारी किसे बनाया गया है? एलआईसी के मुख्य निवेशक अधिकारी किसे बनाया गया है? तो साथियों रत्नाकर पट, पटनायक इज राइट आंसर, उन्हें बनाया गया है। और स्क्रीन पे आप यहाँ देख सकते हैं पटनाकर साहब को, वो पीआर मिश्रा की जगह लेंगे। हाँ, और इसके अलावा स्टूडेंट पीसी पैकरे को मुख्य जोखिम अधिकारी के तौर पे भी नियुक्त किया गया है, ये सब जानकारी रखेंगे। एलआईसी क्या है? तो एलआईसी भारत सरकार के स्वामित्व वाली एक बीमा कंपनी है, मुंबई हेडक्वार्टर है और इसकी स्थापना से जुड़े हुए सवाल कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक अप्रैल 1956 को इसकी स्थापना किया गया था और एम आर कुमार जो है वो इसके हेड है, प्रमुख है एलआईसी के। और निवेशक जो मुख्य निवेश अधिकारी होते हैं पटनाकर साहब बने हैं, पटनायक है इनका नाम रत्नाकर पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि अगला सवाल है।
अगला सवाल होगा, भारतीय उच्चायोग ने किस देश में अपना सोलहवां वीजा आवेदन केंद्र बनाया है? तो स्टूडेंट सोलहवां वीजा केंद्र का जो निर्माण किया गया है ये भारत का पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ किया गया है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं तमाम अधिकारीगण, हाँ इसकी जानकारी रखेंगे। दक्षिणी बांग्लादेश में स्टूडेंट एक शहर है कुश्तिया शहर, तो वहां पे ये वीजा केंद्र आयोजन हुआ है। एक नए भारतीय वीजा आवेदन केंद्र बना है और इसका मतलब क्या है कि जो आ, ये जो वीजा केंद्र होगा स्टूडेंट, अगर बांग्लादेश का कोई व्यक्ति इंडिया के लिए आना चाह रहा है तो वो यहाँ से अप्लाई कर सकता है। हाँ, तो उसकी उसमें वृद्धि किया गया है। और उन्नीस सौ इकहत्तर में मुक्ति संग्राम के बाद बांग्लादेश का निर्माण हुआ था, तो इसकी जानकारी रखेंगे। उन तमाम चीज़ों पर आधारित है। एससीओ युवा लेखकों का संपन्न पीड़ित बायोगैस पर दो दिवसीय सम्मेलन कहाँ पे हुआ है? एससीओ बोले तो स्टूडेंट शंघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन, इसके युवाओं का बैठक कहाँ पे हुआ है? Two day global conference on compressed biogas. Compressed biogas पर आयोजन कहाँ पे हुआ है? आ, बहुत अच्छा सवाल है, इसे अच्छे से हमें देखना है। चलिए तो साथियों इसका जो आयोजन किया गया है न्यू दिल्ली के अंदर हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। आप में बाकी डिटेल्स भी देख सकते हो। इसमें एससीओ सदस्य राज्यों के साथ साथ संवाद किया गया है और इसकी जानकारी रखेंगे। विदेश और शिक्षा राज्य मंत्री राजकुमार सिंह रंजन इस बैठक में उन्होंने मुख्य अतिथि और अध्यक्षता किया था। सम्मेलन का आयोजन शिक्षा मंत्रालय द्वारा 12 से 13 अप्रैल के बीच किया गया है। नई दिल्ली, हाँ इज राइट आंसर। अगला सवाल है, किस भारतीय शहर में, अगला सवाल है फ्रेंड, किस भारतीय शहर के अंदर जो है वो एससीओ मिलेट्स फूड फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? एससीओ मिलेट्स फूड फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो यह भी एक महत्वपूर्ण सवाल है और साथियों इसका आयोजन किया गया है एससीओ मिलेट्स फूड फेस्टिवल का आयोजन 2023 का मुंबई के अंदर, option number B is right. आगे देखोगे इसका उद्घाटन जो है स्टूडेंट केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री श्रीपद नाइक के द्वारा किया गया है। मुंबई के ताजमहल पैलेस में इसका आयोजन हुआ है। इस, इसमें आम जनता उन्नीस अप्रैल तक होटल के समियाना रेस्टोरेंट में दोपहर और रात्रि के भोजन में स्टूडेंट इसका प्रयोग कर सकता है। कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, रूस और भारत के जो शेफ है उनके द्वारा यहाँ पे डिशेज तैयार किए जाएंगे। हाँ, और ये कौन सा आयोजन है? तो मिलेट्स फूड फेस्टिवल है जो कि मुंबई में हो रहा है। आगे देखोगे विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण सवाल है, विश्व हीमोफीलिया डे। तो साथियों प्रत्येक वर्ष यह दिवस सत्रह तारीख को मनाया जाता है और हीमोफीलिया दिवस जो है उन्नीस सौ नवासी में इसकी शुरुआत हुई थी। वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया संस्थापक के जन्मदिन के तौर पे फ्रैंक कैम्पबेल के तौर पे इसका आयोजन किया जाता है। और भारत में लगभग तेईस हजार से ज्यादा हीमोफीलिया के केसेज हैं।
तो इसकी भी जानकारी रखेंगे। और वर्ल्ड फेडरेशन हीमोफीलिया के संस्थापक जो थे स्टूडेंट फ्रैंक श्रमवेल, उनके जन्म दिवस को इस दिवस के तौर पे मनाया जाता है। और हीमोफीलिया क्या है स्टूडेंट, तो एक ब्लड डिसऑर्डर डिजीज है। यह दिन बेहतर चिकित्सा और आ, लोगों को उपचार एंड जागरूकता से संबंध में इसका आयोजन होता है हर वर्ष सत्रह अप्रैल को। आगे देखेंगे कि दुनिया में सबसे मूल्यवान और सबसे मजबूत टायर ब्रांड्स के पर ब्रांड फाइनेंस की रिपोर्ट के अनुसार कौन सी कंपनी दूसरी सबसे मजबूत टायर कंपनी है? तो साथियों इस ऑप्शन को आप यहाँ अच्छे से पढ़ेंगे। और दुनिया की दूसरी सबसे मजबूत टायर कंपनी जो है के रूप में आ, अभी रेटिंग्स प्राप्त हुआ स्टूडेंट वह है एमआरएफ लिमिटेड। हाँ, एमआरएफ टायर जो है ये दुनिया के सबसे मजबूत टायर ब्रांड के तौर पे मान्यता प्राप्त करा है और लगभग सभी मापदंडों पे खरा उतरा है। इसने 100 में से 83.2 का स्कोर किया है और इसका रेटिंग है ट्रिपल ए ब्रांड रेटिंग। हाँ, तो MRF tyre is good tyre, सबसे बढ़िया टायर है एमआरएफ और सबसे मजबूत टायर का जो है रिपोर्ट उसमें इसको मान्यता मिल गया है। जी ट्वेंटी कृषि प्रमुख वैज्ञानिकों की बारहवीं बैठक सत्रह से उन्नीस अप्रैल के बीच किस शहर में आयोजित होने वाली है? किस शहर में ये बैठक आयोजित होने वाला है? तो जल्दी से कमेंट करके बताएंगे और यह बैठक कहाँ पे होने वाला है। तो साथियों इसका आयोजन जो है भारत की सांस्कृतिक राजधानी कल्चरल कैपिटल वाराणसी में होने वाला है सत्रह से उन्नीस अप्रैल के बीच में। जी ट्वेंटी कृषि वैज्ञानिकों का बैठक है। इसमें सतत कृषि और अलग अलग जो कृषि से संबंधित विषय हैं उस पर चर्चाएं करी जाएगी। और ये आप विजुअल देख सकते हैं, थीम देख सकते हैं, कृषि प्रमुख वैज्ञानिकों की बैठक सत्रह से उन्नीस अप्रैल वाराणसी यूपी के अंदर ये बैठक होना। आगे देखिए, नागार्जुन सागर श्री सेलम टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो जैसे ही आपने पढ़ा होगा नागार्जुन सागर श्री सेलम, तो आपने जानकारी आ, रखनी है, जाहिर सी बात है स्टूडेंट कि ये जो बैठक होगा श्री सेलम तो डैम भी है ना आंध्र प्रदेश के अंतर्गत, और जाहिर सी बात है वहीं पे स्थित है। हाँ, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण जो है वन क्षेत्र में प्रवेश करने के लिए, देखो इसमें सवाल कितना अच्छा है कि इसमें सवाल क्या था वो समझिएगा। हाँ, आपसे नागार्जुन श्री सेलम टाइगर रिजर्व इसलिए पूछा गया स्टूडेंट क्योंकि हाल ही में जो भारत का जो रोड प्राधिकरण है, जो भारत का रोड प्राधिकरण है स्टूडेंट, उसने भारत का जो सड़क परिवहन राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण है, national highway authority of India, उसने क्या किया है, एक समझौता किया है नागार्जुन श्रीशैलम के साथ। और इस पहल का उद्देश्य है कि अब क्या होगा, जैसे देखो कोई भी हाईवे देखेगा कि वो हाईवे कई बार वनों से होकर गुजरता है, और अब जो ये समझौता हुआ इसके अंतर्गत क्या है कि इस क्षेत्र से जब हाईवे गुजरेगा नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व से, तो वहां पे एक फास्टैग आधारित भुगतान प्रणाली की व्यवस्था की जाएगी और उस पैसे को पर्यावरण की रक्षा के लिए खर्च किया जाएगा। यानी कि अब अप्रूवल लेना आसान हो जाएगा परिवहन मंत्रालय के लिए, उस डिपार्टमेंट के लिए, ताकि वो वनों से भी सुरक्षित जो क्षेत्र है वहां से भी इसको गुजार सकते हैं सड़कों को, और वहां पे भी अब उनको टोल प्लाजा स्टैब्लिश किए जाएंगे ताकि उनसे पैसे लिए जा सके। शुल्क वगैरह जो है समन्वय शुल्क वो वसूला जाएगा फास्टैग के माध्यम से। पशु महामारी को समग्र रूप से संबोधित करने के लिए किसने पशु महामारी तैयारी पहल की शुरुआत की है? पुरुषोत्तम रूपाला, पीयूष गोयल, जितेंद्र सिंह, सर्बानंद सोनोवाल। तो पशुओं से संबंधित जो विषय रहेगा और उनके स्वास्थ्य से, तो जाहिर सी बात है जो पशुपालन मंत्री वही उसका काम को देखेंगे। पुरुषोत्तम रूपाला स्क्रीन पे आपको दिख रहे होंगे, उन्होंने इसमें इसके आयोजन को संबोधित किया है। इस पहल का उद्देश्य पशुओं के स्वास्थ्य को बढ़ाना और उनके लिए लोगों को अवेयर करना। नई दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन से डॉक्टर बी आर अंबेडकर जयंती को चिन्हित करने के लिए भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को किसने हरी झंडी दिखाई है? तो साथियों इसको हरी झंडी दिखाने का काम किया गया है जी किशन रेड्डी के द्वारा, जो कि भारत के कल्चरल मिनिस्टर हैं। और जी किशन रेड्डी ने सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार के साथ मिलकर के इस झंड इसको हरी झंडी दिखा दी है। और 14 अप्रैल को भी बी आर अंबेडकर जी की जयंती थी, देश के संविधान के निर्माता, और उसी के उपलक्ष्य में इनके जीवन से जुड़े हुए जो तमाम महत्वपूर्ण स्थल है, 8 दिवसीय दौरा है इस ट्रेन का। वाराणसी, सांची, सारनाथ, गया, राजगीर, नालंदा जैसे पवित्र बौद्ध स्थलों का इस पे आयोजन होगा। और इसका जो आयोजन हो रहा है वो एक भारत श्रेष्ठ भारत जो है उसके तहत इस ट्रेन को चलाया जा रहा है। अगला सवाल है कि आ, कौन सी कंपनी 50 लाख से अधिक शेयर धारकों वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? ऐसा कंपनी स्टूडेंट जिसके 50 लाख से ज्यादा स्टैक होल्डर है, शेयर होल्डर्स है। तो साथियों वह कंपनी है यस बैंक। हाँ, यस बैंक का शेयर अभी 15 रुपये है। तो सबसे ज्यादा भारत में शेयर यही कंपनी बेच पाई है। और स्क्रीन पे आप देख सकते हो यस बैंक पहले नंबर पे, आईडीएफसी दूसरे पे, आरबीएल तीसरे पे, धनलक्ष्मी बैंक चौथे पे, ये सबसे ज्यादा शेयर होल्डर्स है। अगला सवाल है कि कृषि प्रौद्योगिकी कंपनी ने फसल के किस बैंक के साथ किसानों को पूंजी तक आसान पहुंच प्रदान करने के लिए साझेदारी किया है? कृषि प्रौद्योगिकी कंपनी जो है एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी कंपनी, उसने किस बैंक के साथ समझौते किए हैं? वह बैंक कौन सा जिसके साथ ये समझौते किए गए हैं?
तो इसमें सही जानकारी होगा student State Bank of India SBI, और एसबीआई के साथ जो है स्टूडेंट वो कृषि प्रौद्योगिकी कंपनी ने फसल भारतीय एसबीआई के साथ समझौते किए हैं। इसमें सांपार्श्विक मुक्त ऋण प्रदान किया जाएगा, यानी कि कोई भी व्यक्ति अगर लोन लेना चाहेगा तो उनको कोई भी कोलेट्रल नहीं देना है, कोई भी उनको आ, उनको कोई भी गिरवी नहीं रखना है कुछ भी, तो उसके लिए इसकी शुरुआत की गई है। चलिए, तमाम जानकारी आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा PDF के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व आवाज दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वॉइस डे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस है भाई। वॉइस दो, आवाज दो कि हम एक हैं। तो साथियों प्रत्येक वर्ष इस दिवस को मनाया जाता है 16 अप्रैल को, और स्क्रीन पर देख सकते हैं इसका उद्देश्य क्या है, मानव आवाज को उचित देखभाल और प्रशिक्षण देना, उसे मनोरंजन के उद्देश्यों में उपयोग करना। हाँ चलिए, पहली बार 1999 में ब्राजील में स्टूडेंट इस दिवस की शुरुआत हुई थी। तो 16 अप्रैल को मनाया जाता है वर्ल्ड वॉइस डे, आपकी जो बातचीत करते हैं वो वाली दिवस। हाँ चलिए, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। अगला जो सवाल हुआ है, विश्व कला दिवस वर्ल्ड आर्ट डे कब मनाया जाता है? तो साथियों वर्ल्ड आर्ट डे मनाया जाता है 15 अप्रैल को। हाँ, और 15 अप्रैल को जिस दिन मेरा जन्मदिन था उसी दिन ये मनाया जाता है। बेसिकली लियो लियोनार्डो दी विंसी का जो जन्मदिन है स्टूडेंट उसी को मनाया जाता है वर्ल्ड आर्ट डे के तौर पे। और विश्व कला दिवस मनाए जाने की शुरुआत 2022 बारह में हुआ है। यह उत्सव का पहल जो है ये आ, कलाकारों को अप्रिशिएट करना, उनको आ, उनकी कला को प्रदर्शन करना, उसको प्रोत्साहित करने के लिए इसकी शुरुआत की गई है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है कि उत्तरा बावरकर का हाल ही में उनासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया, ये कौन थी? चाहते उत्तरा बावरकर जो है ये मशहूर अभिनेत्री थी जिनका रिसेंटली निधन हो गया है, और अनुभवी फिल्म और टेलीविजन अभिनेत्री थी उनासी वर्ष के। उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने राष्ट्रीय अकेडमी संगीत अकेडमी पुरस्कार भी जीता था, सोनाली कुलकर्णी। हाँ, तो इनके बारे में उन्होंने विभिन्न नाटक और मुख्यमंत्रियों में पद्मावती और मैना गुर्जरी में विभिन्न प्रकार की भूमिकाओं को उन्होंने अदा किया था। चलिए, तो ये हम लोगों ने टोटल 20 प्रश्न यहाँ से कंप्लीट कर लिया है। हाँ, अब मैं इसका PDF आप तक पहुंचा दूंगा, और जिन बच्चों ने अभी तक अनअकैडमी प्लस को सब्सक्राइब नहीं किया है उनके लिए मैं कुछ बातें बता दूं। अनअकैडमी आप सभी के लिए लेकर आया है एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर, जहां पे अप टू 25% के डिस्काउंट के साथ, 25% की एक बड़ी सी छूट के साथ स्टूडेंट आप अनअकैडमी पे अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हो। और रेफरल कोड है आपका जिसका प्रयोग आप करोगे, वह कोड है स्टूडेंट SKC10। हाँ, स्क्रीन पे वो लिखा हुआ आ रहा होगा SKC10, उसका प्रयोग करिएगा वन ईयर का सब्सक्रिप्शन वन ईयर आपको एक्स्ट्रा मिलेगा अनअकैडमी पे। तो इस ऑफर का जम के लाभ उठाइए, अपने साथियों को रेफर भी करिए। इंग्लिश हिंदी माध्यम में ढेर सारे बैचेस हैं, इनसे आप जुड़ सकते हो, ठीक है। तो अब बारी है दो पैसे की शायरी की और उसी के साथ हम लोग session को समाप्त करेंगे। तो दो पैसे की शायरी के लिए कितने लोग तैयार हैं या नहीं चाहिए दो पैसे की शायरी? चलिए, दो पैसे की शायरी के लिए अगर आप तैयार हैं तो मुझे ज़रा ढूंढने दो कि ये दो पैसे की शायरी कहाँ पर है। PDF कैसे मिलेगा? PDF के लिए टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसको क्लिक कर लीजिए। लिंक पे क्लिक करो, वहां से आप ज्वाइन कर लोगे। चलिए, दो दो पैसे की शायरी आजकल नहीं जल्दी मिलता है क्या? चलिए, तो एक दो पैसे की शायरी इसको आप सुन सकते हैं कि आ, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, जिंदगी का हर पहलू इम्तिहान होता है। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, जिंदगी का हर पहलू इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। जी हाँ साथियों, रिपीट करूंगा, ध्यान से सुनना, हाँ, कि मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, जिंदगी का हर कदम इम्तिहान होता है, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों पे कदमों में जहान होता है। तो हमें लड़ने वाला बनना है, हमें संघर्षशील बनना है, हमें ख्वाब देखने वाला, कुर्बानी देने वाला और अपने सपनों को जीने वाला बनना है। हाँ, अगर सपने सकारात्मक होंगे, संघर्ष बड़ी होगी, तो सफलता भी निश्चित रूप से होगा। इसलिए हमेशा प्रयास करना है कि अपने लक्ष्यों के प्रति हमेशा डेडिकेटेड रहना है और उसको अच्छे से हमें सफलता तक हमें पहुंचना है, और निरंतरता, कंसिस्टेंसी उसके लिए बहुत आवश्यक है। तो फिलहाल इस session में इतना ही, और बहुत बहुत धन्यवाद सभी को क्लास से जुड़ने के लिए। चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने सभी साथियों के साथ क्लास को फटाफट से शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट session में। ख्याल रखिए अपना।